चंद्र ग्रहन के बारे में प्रात्मिक सिख्छा के दौरान ही बिज्ञान की पुष्टपों में जानकारी दी जाती है कि ये एक प्रकार की खबोलिय इस्थिति होती है जिनमें चंद्रमा प्रित्वी के और प्रित्वी सूरे के चारो और चक्कर कारते हुए जब तीनों एक सीधी रेखा में और इस्थिति होते हैं जब पृत्वी सूरे और चंद्रमा के बीच आती है और चंद्रमा पृत्वी की उप्छाया से होकर गुजरता है तो उसे चंद्र ग्रहन कहा जाता है ऐसा केवल पुर्णिमा को ही संभव होता है इसलिए चंद्र ग्रहन हमेशा पुर्णिमा को ही होता है वहीं सूरे ग्रहन क के दिन सूर्य और प्रिद्वी के वीज चंद्रमा आता है जो की अमवस्या को संभव है ब्रह्मांड में घटने वाली ये घटना है तो खगोलियत लेकिन इसका धार्मिक महत्व भी बहुत ही ज्यादा है इसे लेकर आम जन्मानस में कई तरह के शकुन अप्शकुन भी व्या आपको बता दें कि इस महीने की 27 तारिख को अकाश गंगा में दो बहुत ही महत्वपूर्ण घटनाएं घटने वाली हैं एक तरफ जहां पूरे देश में 27 जुलाई को गुरी पूर्णिमा का उत्सव मनाया जाएगा वही पर शाम के समय चंद्र ग्रहन का सूतक भी राशियों को विशेस रूप से सावधान रहने की आविशक्ता है जोतिश शाष्त्र के अनुसार चंद्र ग्रहन रात 11 बचकर 45 मिनट से शुरू होगा और रात 3 बचकर 54 मिनट तर चलेगा ग्रहन का मध्यकाल रात को 1 बचकर 50 मिनट से होगा ग्रहन मध्यप्रदेश के अत्रिक पूरे भारत सहित बिशुर के अनेक देशों में नजर आने वाला है ग्रहन के अगले दिन से भोले बाबा महादेव को प्रसन करने वाला सावन का महीना भी शुरू होने वाला है ग्रहन की दो पहर 12 बचकर 30 मिनट तक भद्रा है ये ग्रहन 3 घंटे 56 मिनट तक रहेगा 104 मिनट रहने वाले इस ग्रहन की वज़ा से सभी राशियों के जीवन पर कुछ न कुछ प्रभाव जरूर पढ़ने वाला है और उनके जीवन में बहुत से बदलाव भी आएंगे आज हम आपको इस खबर के माध्यम से आपकी राशी के अनुसार इस ग्रहन की वज़ा से क्या-क्या प्रभाव पढ़ने वाला है इसके बारे में हम आपको बताने वाले हैं तो आईए आपको बताते हैं कि चंद ग्रहन की वज़ा से आपकी राशीयों पर क्या-क्या प्रभाव पढ़ने वाला है तो शुरू करते हैं मेश रासी से मेश रासी वालों के लिए ये 27 जुलाई को चंद ग्रहन की वज़ा से इनके लंबे समय से चली आ रही समस्याओं का समामान होने वाला है सुख संब्रेधी में ब्रेधी होगी जो व्यक्ति नौकरी पेशा वाले हैं उनको किसी अच्छी नौकरी का प्रस्ताव मिलने वाला है आपकी पदो उन्नती होने की सम्मामा बन रही है चल या फिर अचल संपति की दिशा में आपको सफलता जरूर मिलेगी अब बात करते हैं ब्रिशब राशी वालों की ब्रिशब राशी वाले व्यक्तियों को 27 जुलाई को लग रहे चंद ग्रहन की वज़ा से आपको अपने मन की भावुकता पर नियंतरन रखने की जरूरत है किसी के कार्य में आगे रहकर हश्ट छेप मत कीजिए और ना ही अपने कार्यों में किसी का हश्ट छेप सुनकार कीजिए आपको पढ़ने वाले इस चंद ग्रहन में अपनी और परिवार की प्रतिष्ठा का ध्यान दखना होगा अगर आप दूसरे के कार्यों में हश्ट छेप करेंगे तो आपके सम्मान को खेश पहुँचने की संभावना बनी ही है अब बात करते हैं मिठोंदाशी वालों की मिठोंदाशी वाले व्यक्तिओं को सताई जुलाई को बड़ रहे चंद ग्रहन की वज़ा से इस राशी वाले व्यक्तियों के अधिनस्त करमचारी से आपको परिशानी हो सकती है घर के पडोसे मित्र या दूर के रिष्टेदार के कारण आपको गश्ट प्राप्त होगा, आपको अपनी सेहत का विशेश ध्यान रखना होगा, नहीं तो आपके स्वास्त बिगणने की संभावना बने ही वी है, वाहन चलाते समय आपको विशेश सावधानी बरतने की जरू के लिए सताई जुलाई को हो रहे चंद ग्रहन की वज़ा से, जीवन साती के साथ नोक जूप होने की संभावना बन्द ही है, आप दोनों के बीच किसी बात को लेकर वाद बिवाद भी हो सकता है, आपको अपने पार्टनर के स्वास्त और समान का विशेश ध्यान देना हो का भावुक्ता में आकर कोई भी ऐसा फैसला मत लीजिए, जिसकी वज़से अपनी पत्नी का स्वास्त प्रभावित हो। अब बात करते हैं सिंगराशी वालों की, सिंगराशी वाले व्यक्तियों के लिए 27 जुलाई को हो रहे चंडग्रहन की वज़ा से आप अपने कार्शेतर में दूसरों की सहायता ले सकते हैं। जिसकी वज़ा से आपको अपने कारे छेत्र में आगे बढ़ने में सहायता प्राप्त होगी, आपकी समाज में मान सम्मान में गृती भी होगी, जो ब्यक्ति डागनेती छेत्र से जुड़े हुए हैं, उनको अपने छेत्र में आशा अनुसार सफ़ता प्राप्त होने के उपन रहे हैं समाजिक कारियों में भी आपके प्रतिष्ठा बढ़ेगी अब बात करते हैं कन्या राशी वालों की कन्या राशी वाले ब्यक्तियों के लिए सताई जुलाई को हो रहे चंद्रक्रहण की वज़ा से आपके मन में किसी ना किसी बात को लेकर डर रहेगा आपको वाणी पर नियंत्रन रखने की आविशक्ता है नहीं तो आपके डिष्टों में तनाव कुद्पन्न हो सकते हैं इस राशी वाले ब्यक्तियों को पारिवारिक तनाव का सामना भी करना पड़ेगा जो ब्यक्ति व्यापारिक छेत्र से जुड़े हुए हैं उनको अपने छे परिप्तियों को सताई चुलाई को हो रहे चंदग्रान की वज़ासे आपको धन से सम्बंदित परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है शारिरिक और मांसिक तनाव का सामना करना होगा धार्मी कारियों में आपकी रुची बढ़ेगी आप अपने परिवार के साथ किसी धार्मिक का स्थान पर भी जा सकते हैं जिसकी वज़ा से आप अपने मन को शांत कर पाएंगे तनाव के स्थिती में आप एकांत में मत रहिए अब बात करते हैं ब्रिश्चक राशी वालों की ब्रिश्चक राशी वाले व्यक्तियों को 27 जुलाई को हो रहे चंदग्रान की वज़ा से जो व्यक्ति नौकरी पेशा वाले हैं उनको पदो उन्नती होने की सम्हावना बंद ही है समाज में आपका मान सम्मान और प्रतिष्ठा में व्रिद्धी होगी लंबे समय से रुके हुए कार्य सफलता पुरुवक पूरे होंगे आपको अपने ब्यावसाई क्षेत्र में सफलता प्राप्ठ होगी आपका स्वास्त ठीक रहेगा अब बात करते हैं धनु राशी वालों की धनु राशी वाले व्यक्तियों को सताई चुलाई को हो रहे चंद्रग्रहन की वज़ा से किसी भी प्रकार के पैसों से संबन्दी लेन देन में सावधानी बरतने की अविशक्ता है चंद्रग्रहन की वज़ा से इस राशी वाले व्यक्तियों की भावक्ता बढ़ेगी अगर आपने किसी को पैसा उधार दिया है तो वो डूब सकता है आपको अपनी सेहत का विशेश ध्यान लग देना होगा आप किसी रोग की वज़ा से परिशान भी रह सकते हैं माता पि को हो रहे चंद्रग्रहन की वज़ा से आपके स्वास्त पर प्रभाव पढ़ने माला है आपके राशी पर मंगल के साथ केतू है और उस पर खग्रास चंद्रग्रहन है इसलिए आप इस समय के दवरान कोई भी जोखी मभरे कारी को करने से बचें घर परिवार में तनाव के इस्ति उत्पन हो सकती है अब बात करते हैं कुम्ब राशी वालों की कुम्ब राशी वाले व्यक्तियों के लिए सताई जुलाई को हो रहे चंद्रग्रहन का बहुत शुब प्रभाव पढ़ने माला है इस राशी वाले व्यक्तियों की आर्थिक इस्तिति मजबूत बनेग लेकिन आपकी भावुक्ता का लाब उठा कर कोई भी ब्यक्ति आपको धोखा भी दे सकता है जिसकी वज़ा से धन या फिर प्रतिष्ठा प्रभावित हो सकती है इसलिए आपको सावधान बरतने की अवशक्ता है आपका स्वास्त बिल्कुल ठीक रहेगा अब बात करते हैं मीन दाशी वालों की मीन दाशी वालों व्यक्तियों को सताई जुलाई को हो रहे चंद ग्रहन की वज़ा से अगर आप अपने पदो उन्नती या नए अनुबंद की दिशा में प्रयास कर रहे हैं तो ये चंद ग्रहन आपको सफलता दिलाने वाला है आपके द्वारा किये गए प्रयास सार्थक होंगे शासन सत्ता का पूरा सायोग प्राप्थ होगा आपकी आर्थिक इस्तिती मजबूत बनेगी जो ब्यक्ति ब्यापारी हैं उनको ब्यापार में लाब मिलेगा अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और बेकोटर, पीजियो एडिटर, कैमरा मैं या स्कुर्प राइडर, तो हमें संपच को